और वही आपको बता दे कि आज पूरे देश में दशहरा बड़ी धूमधाम से मनाया जा रहा है आज रावन दहन का कारिकरम जो है उसका आयोजिन किया जाता है जिस तरह से आज मादुर्गा की बदाई देखने को मिली उसके बाद से महिलाई सिंदूर खेला खेलती है उसके बाद से शाम को रावन दहन को लेकर लोगों में उत्साह देखने को मिलता है माना जाता है कि बुराई पर आज अच्छाई की जीत होती है और इसी पर अधिक चर्चा करने के हमारे सही होगी मुझी दिन हमारे साथ लाइव जुक जुके सीधे उनका रूप करेंगे मुझी देखे आज पूरे देश में दहशरा मनाया जा रहा है अगर बात करें तो माता के नवरात्री जो है वो बड़ी धूम धाम से बनाये गए आज माता के विदाई देखने को मिलती है अपने बेटी की तरह लोग आज उनको विदा करते हैं महिलाई जो है वो सिंदूर खेला करती है लेकिन अगर बात करें तो आज के दिन बहुत एहम माना जाता है क्योंकि ऐसा माना जाता कि आज के दिन ही बुराई पर अच्छाई की जीत होती है राची में फिरहाल क्या भवान करने की तयारिया लगभग मुकंबल कर चुकी है और इसे लेकर राची के अतिहासिक मौराबादी मैदान में रावन दहन कारेकरम आयोजित की गई है यह आयोजन जो कमिटी जो कमिटी है उसे हिंदू बरादरी कहते हैं पंजाबी हिंदू बरादरी जो की पिछले 65 वर्षों से इस तरह के कारेकरम करती आ रही है और कहा जा सकता है कि इस रावन दहन कारेकरम में उनका बड़ा तो 70 फीट का रावन बनाया गया है और 65 फीट का कुमकरन बनाया गया है वहीं अगर मेगनात की बात कर ले तो मेगनात 60 फीट का बनाया गया है और ठीक उसी के पीछे जो लंका बनाई गई है लंका की तस्वीर भी हम आपको दिखाएंगे यह शेत्र लंका का बनाया गया है जहां लंका में आग लगा दी जाएगी और ये लंका दाखता हुआ नजार आएगा और इसका जो कैपिसिटी है इसका जो इस लंका की जो शेत्रफल है वो 30 से 30 फिट के आसपास बताई गई है तो कहां जा सकता है कि आज जो रावन दहन का कारेकरम है राची के अतिहासिक मु कहते हैं कि कम धुआ फैल आने वाला और वातावरन को दुशीत नाग करने वाला वैसे पटाकों का इसमें पर्योग किया जाएगा ताकि पर्यावरन से खिलवार ना हो पर्यावरन को संरक्षित रखी जाए जिस तरह से हमने कुनाल आजमानी से बात की थी जो चेयर्मैन है इस समीति के पंजाबी हिंदू परादरी के तो उन्होंने भी कहा था कि जो पैरामीटर जो फाइर्स होते हैं वो हमने इस्तेमाल किया है और खास करके इस कारिकरम में बतौर मुख्य थी राज के मुख्या हेमन सोरेन पहुंचेंगे और कई बड़े पदाधिकारी भी शाम जीत का पर जीत का परतीक का तहवार कहा जाता है और सबसे महतपूर्ण चीज यह है कि वर्षों से इस तरह के कारेकरमों के खास करके रावन दहन कारेकरम को लेकर जो तयारियां की जाती है उसमें मुस्लिम समाज के लोग भी शिरकत करते हैं और यह जो रावन जो बनाया तहजीब की जो मिसाल है वो राची में राची वासिय और जारखंड वासिय हमसा देते रहे हैं और यही वजय की तमाम पहवारों को मिल जुल कर जिस तरह से मनाया जाता है आपसे कारेकरम हो रहा है जहापर तमाम लोग यहां पर यहां कोई हिंदू मुस्लिम कोई चोटा बड़ा कुछ नहीं देखा जाता है, यहां पर सभी लोग आपस में मिलकर बड़ा ही खुबसूरत अंदाज से यहां पर पटाकों के साथ रावन को दहन करेंगे, लेकिन सबसे खास बात यह भी बता दें, साक्षी कि जिस तरह से हम परतियक वर्स रावन को दहन करते ह करके जो राम राजी का जो हम सफना देखते हैं, वो कायम हो सके। अपने दर्सकों से यही कह रहा है कि इस बार जो हम रावन दहन कर रहे हैं अपने भीतर के रावन को भी समाप्त किया जाए विनास किया जाए और एक अच्छे सफल रास्ते में हम निकलने का पर्यास करें ताकि हमारा समाज हमारा देश और भी तरकी कर सके साक्षी जी मोईजी दिन आपने बहुत अच्छी बात करें जिस तरह से हमारे देश के लिए कहा जाता है कि अनेकता में एकता हिंद की विशेष्टा विशेष्टा विशेष्ट से आपने बताया कि रामगर से एक खुद मुस्लिम कारिगर जो है वो आके इस रावर को बनाते है तो द प्रसाशनिक तयारियों की बात करें तो सबसे पहले जो सीए मो के तरफ से मुखमन्तरी के आवासिये कारयाले जो होता है सभी पूरे जारकन राज में अगर सुरक्षा की बात कर ले तो पूरे जारकन राज के सभी उपायुक्तों को सभी पुलिस पदादीकारियों को निर्देश दे दिये गए हैं कि दुर्गापुजा में अत्यधिक भीड होती है लोग दर्शन के लिए आते हैं और खास करके रावन दहन कारेक्राब में शिर्कत करते हैं ऐसे में इन तमाम दर्शनार्थियों का जो सुरक्षा है वो सबसे पाहल होना चाहिए अवल दर्जे का होना चाहिए इसके लिए र सीसी टीवी कैमरे से पूरा परिसर लैस नजर आ रहा है पैरो मीटर्स फाइट्स की जो तयारिया है आपको हम दिखाएंगे पटाकों की जो है वो पटाके भी इस तरह के इस्तेमाल के जारें चुकि कले दिशा निर्देश मिल गए थे कि किसी तरह से वायू परदिशन वा मदे नजर देखी जा रही है यहां तक के स्क्रीनिंग की अगर हम बात कर लें साची तो बड़े बड़े जो यहां पर इस्क्रीन जो लगाए गए हैं वो भी करीब 6-8 जो इस्क्रीन है वो चालू होंगे और इसमें सीधे तोर पर लाइट परसारन दिखाये जाएगा ही तरह के बटालियन जो है वो यहां पर तैनात होंगे सेग्डों की संक्या में महिला पुलिस जवान भी मौजूद होंगे खास करके महिलाओं के लिए पुरुशों के लिए अलग अलग निवेश और परवेश के द्वार बनाये गए हैं यहां तक के जो व्याइपी सीट् कि वहां पर सजावट कर दी गई हैं तमाम कूर्सियां सोफा हैं सारा कुछ लगा दिया गया है और यहां तक के जो बरिकेडिंग लगाई गया है कि लंका में जब आग लगती है तो आग का धूवां काफी तेज होता है और लंका के भीतर बी जो पटाखे होते हैं वो किसी को नुकसान न पहुचाए इस वज़ा से भी सुरक्षा के लिहाज से काफी तयार्या की गई है आगे हम अपने सायोगी को कहेंगे अर्विंद किरपे आईए आगे दिखाते हैं यहां से जो रोकेट जो चलेगा सीधे रावन के रावन में जो होगा रावन में जो जाकर अट इसमें तियर की तीर चलाए और यह उसी के लिए यहां पर एक जो ऌर जो बीम नजर आ रहा है इसी में वह तीर की जो यह होगा और एक रशी लगा परके लाटेग करेगा रावन के च्छाति पर और कहीं नहीं तहीं जहता हुए इस बात को सबूत देगा क्या माँद का वद कर रहे हैं और आज से हम संकल पर रहे हैं कि सफल और बेहतर एक वातावरण में पूरे raja और देश के युवाओं को ले जाना है राज के मुखमंत्री भी इसी बात को पर्मानित कर रहे हैं लेकिन ज्ञारकंट की सियासत में भी कुछ इंडिनों अलग अलग चीजे देखने को बिल रही साक्षी लोग एक दूसरे को आरोप पर त्यारूप कर रहे हैं क्यूंकि दसारा के मौके पर जिस तरह से जारकन की राजनीती लागतार अलग रूप ले रही है चूंकि आप चुनाओ का समय भी नजदीक आ रहा है ऐसे में आप कई न महराबादे मैदान राजशी में पूरी कर ली गई है आपको बता दे कि आज दसारों को लेकर प्रसाशन भी पूरी तरह से रेस है आज मुखी मिंत्री हेमन सुरेन वहां पहुंचेंगे जिसको लेकर तैयारिया जो है वहां से तस्फीरे दिखा रहे थे कि किस तरह से वहा तैयारियां जो है वो पूरी करेंगे